आप सभी के साथ मैं हूँ शैली सैनी और आपको स्वागत करती हूँ इस खास पेश-कृष में यहाँ हम बात करेंगे वैंकूवर आइलेंड की एक नियूज आंकर कोरी सिडवे के बारे में हो सकता है आप में से कई लोगों ने उनके बारे में सुना हो नहीं सुना है तो जानिये यह सिर्फ कोरी सिडवे की बात नहीं है इन फाक्ट तमाम महिलाओं की बात है जिन्हें on a daily basis question किया जाता है पेट्रिणाइज करने की कोशश की जाती है, opinion रखा जाता है और उन्हें objectify करने की कोशश की जाती है आगर एक news anchor के साहथ ऐसा क्या हुआ? हो सकता है आपके मन में यह सवाल आया हो दरशे खोरी सिडवे, एक news presenter है और हाल ही में उन्हें एक शफ्जने mail करके उन्हीं के एक bulletin की तस्वीर पेश करी where she was wearing a white color top जिसमें slightly उनका ख्ली विच विजिबल था और उन्हें body shame करने की कोशिश करी कि यहां ध्यान किस ओर जा रहा है और इस मौके पर Chloe Sadaway ने शांत बैठने की बजाए सामने आना सही समझा उन्होंने अपने social media platform पर उस mail का snapshot दिया उसमें उनकी जो तस्वीर दी गई थी और उनकी तस्वीर को एक mannequin के साथ compare किया गया था वो तस्वीर भी सभी के सामने पेश करी है जो हम भी आपको दिखा रहे हैं और यहां पर she's calling out to that person जिन्होंने उन्हें body shame करने की कोशिश करी है in fact अपना experience भी उन्होंने शेयर किया है कि ever since she has shared this particular post उनको कई female journalist का support मिला है लेकिन support के साथ साथ कई लोगोंने उन्हें भी question किया है यहां तक की बहुत ही derogatory comments का भी सामना उन्हें करना पड़ा है जैसे कि किसी ने उन्हें यहां तक suggest किया है कि pornography क्यों नहीं start कर देती है that is so unfortunate and so unacceptable but kudos to Corey कि उन्होंने फिर भी सामने आकर एक बार फिर जवाब देना सही समझा कि मैं दोबारा वो dress पहनने को तयार हूं because enough is enough आप females को certain boxes में रखना बंद करें यह खबर पढ़कर मुझे क्या लगा well सिर्फ मुझे नहीं आपको भी क्या लगा आप यह बताईए क्योंकि मेरे हिसाब से तो यह मेरी जिंदगी है अगर मैं कोरी के perspective से देखूँ वो कोरी की मर्जी है आप अपना opinion देने में कितने quick है यह क्यों नहीं सोचा के कोरी का अपना opinion है she is an adult woman, she is a grown-up woman presenting news she is an intelligent person जो एक news presenter है उसके बावजूत you are reducing her to just clothes and kind of trying to objectify her तो यहां मैं सिंपली ता कहना चाहती हूँ के जब आप एक उंगली किसी के तरफ उठाते है मत भूलिये बाकी के उंगलिया आपकी तरफ पॉइंट कर रही है so before you start pointing your fingers to others before you start objectifying others आप बूसरों पर अपना opinion जब देते हैं उससे पहले introspect करें अपने आपको evolve भी करना सीखें अपनी सोच के दाइरे को पढ़ाएं मुझे सर्फ इतना कहना है आप क्या कहते हैं आप ज़रूर अपनी राय हम तक share करें क्योंकि हर एक इंसान की सोच इस समाज की सोच बनती है जब तक हम अपनी सोच को नहीं बदलेंगे समाज कैसे बदलेगा Let's be the change Thanks for watching